जम्मू-कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए हुए कांग्रेस-नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन पर बीजेपी लगातार हमलावर है। आज देश भर में बीजेपी के नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उत्तर प्रदेश के CM Yogi आदित्यनाथ ने कहा कि कांग्रेस-नेशनल कॉन्फ्रेंस का गठबंधन राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर अनेक बड़े सवाल खड़े करता है। उन्होंने कहा कि वो कांग्रेस नेता Rahul Gandhi से पूछना चाहते हैं कि क्या कांग्रेस जम्मू-कश्मीर के लिए फिर से अलग झंडे की घोषणा का समर्थन करती है? क्या कांग्रेस धारा-370 और अनुच्छेद 35A को वापस लेकर वापस लाकर जम्मू-कश्मीर को फिर से अशांति और आतंकवाद के युग में धकेलने की एनसी की घोषणा का समर्थन करती है? मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव ने कहा कि चुनावी राजनीति में पार्टियों की अपनी सीमाएं हो सकती हैं, लेकिन कांग्रेस को राष्ट्रीय मुद्दों पर सोचना चाहिए।
इंडी गठबंधन की जो नेतृत्व कर रही है, कांग्रेस ने Abdullah and sons family private limited की नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन करके फिर से अपने राष्ट्र विरोधी मंसूबों को देश के सामने रख दिया है।
कांग्रेस पार्टी और नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी ने आपस में गठबंधन किया है, ये कश्मीर की जनता के साथ एक तरह से धोखा है और ये कश्मीर के जनता के सामने बेनकाब हो गए हैं और कांग्रेस पार्टी पूरे देश के सामने भी बेनकाब हुई है। किस प्रकार से अराजकता को, आतंकवाद को, अलगाववाद को, जिहाद देने, जिहादियों को समर्थन कर रही है, आरक्षण का विरोध कर रही है। और जो Rahul Gandhi जी घूम घूम कर कहते थे कि मैं हिंदू हूँ और वहाँ पर शंकराचार्य पर्वत का नाम बदलने का भी समर्थन कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी और ये इसकी सहयोगी पार्टियाँ, इनके लिए सत्ता पहले है, देश बाद में है। इनके गठबंधन से ये पूरी तरह से उजागर होता है।
Jammu Kashmir चुनाव में फारूक अब्दुल्ला और कांग्रेस पार्टी का आपस में मिलकर के चुनाव लड़ना, ये अपने आप में इस बात के लिए इंगित करता है कि क्या Congress-National Conference के घोषणा पत्र अनुसार अलग झंडे की वादे का समर्थन करती है। क्या कांग्रेस फिर धारा-370 और 35 ए को वापस कश्मीर के अंदर लाना चाहती है? बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है, कांग्रेस केवल वोट बैंक के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस को साथ जोड़ करके कश्मीर के बदले देश में अराजकता पैदा करना चाहती है।
देखिए, जो जम्मू-कश्मीर की पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस कोई अकेला एंटिटी नहीं है, उनके साथ वहाँ पे गठबंधन में कांग्रेस भी है। इनका जो मैनिफेस्टो है, इन मैनिफेस्टो में वो बोल रहे हैं कि वो फिर से 370 और 35 ए को वापस लाएंगे। जो S C S T O B C के लिए रिजर्वेशन जो चालू नहीं था, जो 370 35 ए हटने के बाद फिर से लागू हुआ है, वहाँ पे लागू हुआ है, उसको फिर से वो हटाएंगे।